मध्यप्रदेश में होने वाले सत्ताईस सीटों के उपचुनाव से पूर्व लगातार हो रही किसानों की आत्महत्या से सरकार बैकफुट पर आ रही है। प्राकृतिक आपदा से कोई हानि और किसानों की आत्महत्याओं को लेकर कांग्रेस लगातार प्रदेश की शिवराज सरकार पर हमलावर हो रही है। प्रदेश के पूर्व जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने एक बार फिर सरकार पर हमला बोला है। भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट।
पहले सीहोर में हुई थी, अब इछावर में हुई है। सुरेंद्र वर्मा जी, उन्होंने भी आत्महत्या की है। लगातार किसानों की आत्महत्याएं बढ़ रही हैं। जब शिवराज जी की पंद्रह साल सरकार थी तब भी आ, हर साल हजारों की तादाद में किसानों ने आत्महत्या की थी। इसीलिए राहुल गांधी जी ने और कांग्रेस पार्टी ने, कमलनाथ जी ने ऋण माफ़ी अभियान चलाया था। जैसे ही शपथ ली उसके एक घंटे के अंदर, और साढ़े छब्बीस लाख से ज़्यादा किसानों के कर्ज माफ़ हो गए, लेकिन उसको इन्होंने रोक दिया। इन्होंने बीमा आज तक नहीं दिला पाए हैं फसल का। जो बाढ़ में जो नुकसान हो गया उसका मुआवजा आज तक मिला नहीं है। कुल मिला के किसान विरोधी सरकार है। मुख्यमंत्री जरूर कहते हैं कि किसान पुत्र हैं, लेकिन किसान परेशान है, लगातार आत्महत्या कर रहे हैं और युवा युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है, तो युवा रोजगार कर रहे हैं, युवा भी आत्महत्या कर रहे हैं और किसान भी आत्महत्या कर रहे हैं, और इस सब की जिम्मेदारी सरकार की है।
सिटी के प्रोजेक्ट इसलिए रुके हैं कि पंद्रह महीने की जो कांग्रेस की सरकार थी उसने बजट ही रिलीज नहीं करा, इसलिए रुक गए। आप पर पूरा मढ़ दिया उन्होंने।
देखिए, पंद्रह साल इनकी सरकार रही, उनके समय में ये आया स्मार्ट सिटी का, और स्मार्ट सिटी में जितना काम उन पंद्रह महीनों में हुआ है, अतिक्रमण भी हटाए गए, रोड लगभग उसकी कंप्लीट हो गई है, smart road, boulevard road complete हो गई। पर ये पहले से ही जो स्मार्ट सिटी का कंसेप्ट था बीजेपी का, और भोपाल में जिस जगह बनाया गया जहाँ कई दुकानदारों को वहाँ से बेघर उनकी दुकानें हटाई गई, लोगों के रहवासी कर्मचारियों के मकान हटाए गए, उनको आज तक बहुत को नहीं मिला, झुग्गियाँ हटाई गई, और गरीब वहाँ पे परेशान हो रहा है। जो पुराने लोग रहवासी हैं प्राइवेट, वो परेशान हो रहे हैं। ये कंसेप्ट ही वहाँ गलत था, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि ये कंसेप्ट आ गया था, केंद्र सरकार का होता, पूरा पैसा कांग्रेस के समय पे उसमें दिया गया। और मैं समझता हूँ कि मैक्सिमम काम जो हुआ है वहाँ पंद्रह महीने में हुआ है, उसके पहले नहीं हुआ।
नहीं होता है। चार सौ साढ़े चार सौ जगह चिन्हित है, जिसमें से केवल पंद्रह ही जगह से अतिक्रमण हटा है।
और
और एक फोटो भी अभी वायरल हुई थी जिसमें लिखा था ये प्लॉट बिका हुआ है। वो फोटो, वो जो बैनर बोर्ड था वो बड़े तालाब के अंदर लगा हुआ था और बारिश आई तो वो बोर्ड डूब गया।
सर पानी में डूबा हुआ था।
इसी के साथ ही हाँ,
और सर इसी से ही जुड़ा हुआ सवाल है मेरा कि नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह कहते हैं कि मुझे पता ही नहीं है कि बड़े तालाब पे अतिक्रमण कहाँ है, आप चलिए मैं हटा देता हूँ।
और इसी के साथ ही और एक और सवाल सर ये है कि बड़े बड़े, चाहे वो बीजेपी हो या कांग्रेस हो, उन बड़े बड़े लीडर्स के जो फार्म हाउसेज हैं वो खुद बड़े तालाब के कैचमेंट एरिया के अधिकारियों के भी, आप भी जानते हैं।
और बड़े बड़े अधिकारियों के भी नहीं। निश्चित तौर पर मैं समझता हूँ कि ये कांग्रेस पार्टी ने जो नया कमलनाथ जी के नेतृत्व में भोपाल का जो मास्टर प्लान बनाया है, इन मास्टर प्लान में ये सब चीज़ें चिन्हित की गई हैं। आठ और नौ तारीख को इसमें जन सुनवाई है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, और मैं समझता हूँ कि इस तरह के जो ऑब्जेक्शंस आएंगे, मैं इस चीज़ को वहाँ उठाऊँगा कि ये जो तालाब के अंदर अतिक्रमण है, ये इसको मास्टर प्लान में चिन्हित किया जाए। मास्टर प्लान में ये चीज़ें जो है उसके तालाब के अंदर चिन्हित होना चाहिए, जिससे अतिक्रमण के नाम पे इनको हटाया जा सके। और जहाँ तक मंत्री जी का सवाल है, मैं समझता हूँ कि अभी उनको इसमें स्टेप्स लेना चाहिए कि जो भी मालूम तो करना पड़ेगा, अधिकारियों को बुला के बैठक करें, सब मालूम हो जाएगा कि कहाँ कहाँ अतिक्रमण है। तो मैं समझता हूँ कि तालाब के अंदर जो अतिक्रमण है वो निश्चित तौर पर हटना चाहिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।